हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस channel study I S N P C S पे। और यहाँ पे हम लेके आए हैं आपके लिए एक नई खबर जिसके अंदर की काफ़ी सारे बच्चों को इस समय जो है एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है और काफ़ी सारे बच्चे इस कन्फ्यूज़न में होंगे। ये टेट रिलेटेड न्यूज़ है जिसमें कि आपको लग रहा होगा कि पेपर रद्द होगा या नहीं होगा या फिर आगे क्या करना चाहिए। तो चलिए ये वीडियो इसी के ऊपर है, जो भी बच्चे देखना चाहते हैं उस वीडियो को पूरा देखें और सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करें, जिससे कि काफ़ी सारे और बच्चे हैं उनका कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। और लगातार हम आपके लिए नए नए पेपर के बारे में इन्फॉर्मेशन लाते रहेंगे, जिससे कि आपकी जो जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको बिल्कुल सटीक जानकारी के साथ में सॉल्व कर दिया जाए। तो देखिए यहाँ पे हुआ क्या है कि जो पेपर था UP TET का, ठीक है, उस UP TET के पेपर में पहले अट्ठाईस नवंबर को वो पेपर जो हुआ था वो पेपर लीक की वजह से उसे कैंसिल कर दिया गया था। लेकिन दोस्तों जो सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है वो ये है कि ट्वेंटी थर्ड जनवरी को पेपर को कंडक्ट कराया गया, पेपर कंडक्ट हुआ और पेपर के अंदर ये देखा गया कि 2017 से टीईटी का रिपीट क्वेश्चन 80 प्लस था। 80 प्लस बहुत बड़ी बात है क्योंकि सेम क्वेश्चन मतलब इतना समय मिलने के बाद में, एक बार प्रॉब्लम होने के बाद में, पेपर लीक के बाद में बच्चे फिर से परेशान होते हैं, उसके बाद में फिर बड़ी मुश्किल से पेपर कंडक्ट कराते हैं और उसके बाद फिर अगेन वही इशू आ रहा है कि पेपर फिर रद्द की ही कागार पर है। मतलब ये मान के चलें कि जिन बच्चों ने मान लीजिए कि अभी पुराने वाले सेट सभी लगाते हैं, ऑलमोस्ट सारे बच्चे करते ही करते हैं, तैयारी करते हैं, तो किसी भी पी वाई क्यू एस को कभी भी बच्चे नहीं छोड़ते, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो करे ही होंगे। अब ये तो मतलब बिल्कुल ऐसी वाली बात हो गई कि 2017 का ऑलरेडी आप अगर मतलब चेक करोगे, अभी तक आपने बहुत सारे वीडियोस में देखा भी होगा, आपको मालूम होगा कि 2017 का ऑलरेडी विवादित था, उसी को दोबारा से विवादित क्वेश्चंस को भी लेके आए हैं, जो उसमें विवादित ऑलरेडी 14 क्वेश्चंस है उनको भी लेके आए हैं। इसी के साथ में 80 से ज़्यादा क्वेश्चन को लेके आना, रिपीट क्वेश्चन होते हैं माना, लेकिन उनका कुछ तो नेचर चेंज होता है, लेकिन यहाँ से पूरे पूरे पेपर सेट को ही रिपीट कर दिया गया। फिर उसके साथ में सबसे बड़ी बात यह है कि अब अगर हम माने कि क्या होगा, पेपर रद्द होगा या नहीं होगा, वो हम या आप डिसाइड नहीं कर सकते हैं, वो तो आयोग को ही देखना है, सरकार को देखना है। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि जो युवा मंच के जो अध्यक्ष हैं अनिल सिंह जी, उन्होंने अभी इस बात का जो पत्र है वो लिख करके योगी आदित्यनाथ जी के संज्ञान में ला दिया है, उनके पास ये जा चुका है, पत्र उन्हें दिया जा चुका है और रद्द करने की पूरी पूरी डिमांड करी गई है। और आप क्या चाहते हैं कि पेपर कैंसिल होना चाहिए, रिकंडक्ट होना चाहिए या क्या होना चाहिए? मैं तो यही कहना चाहूँगी कि पेपर मतलब वाकई में मजाक हुआ है, पेपर नहीं हुआ है, पेपर रिकंडक्ट कराया जाना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से पेपर होने का कोई फ़ायदा किसी को भी नहीं मिलने वाला। आपको क्या लगता है आप ज़रूर बताएं और इसके साथ में अपनी तैयारी जारी रखिए, because ये वो पीक टाइम है। <clears throat> इस समय अगर आप कंफ्यूज होते हैं, पढ़ाई छोड़ते हैं, तो कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला है। हाँ, अगर ये मान के चले कि किसी और लेवल पे अगर पेपर रिकंडक्ट नहीं होता है या जो भी, तो आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। तो आप अपना लॉस मत होने दीजिए। आपने काफ़ी समय से तैयारी करी है, पेशेंस रखा है, तो अभी भी रखिएगा और होप बिल्कुल मत छोड़िएगा, क्योंकि आगे इसके बाद आपको suppertet के लिए भी करना है, तो आप प्रिपेयर करते रहिए, पीछे मत रहिए, ठीक है। आपके नंबर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, फिर भी लगातार आप अपने प्रयासों को जारी रखें। मेरा कहने का मतलब ये है, अगर सरकार की तरफ से या मतलब आयोग की तरफ से इस तरह की गलती करी जा रही है तो आप ऐसा बिल्कुल मत करिए कि टेंशन लेकर के अपने पेपर की, अपनी तैयारी को ख़राब करें। बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ें सही होंगी, लेकिन उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। अगर रिकंडक्ट कराया जाएगा तब भी तो आपको पेपर देना ही है ना फ्रेंड्स, तो आप लोग तैयारी में लगे रहिए। पेपर कैंसिल होने के लिए बिल्कुल सारी कोशिश की जा रही है कि कैंसिल वैसे भी होना ही चाहिए और होगा, ठीक है, क्योंकि इसे बहुत बड़ा मुद्दा मानते हुए मैं यही मानती हूँ कि पेपर मतलब ये तो बिल्कुल ही ऐसी हरकत है कि मतलब ऐसा लग रहा है इन लोगों से पेपर ही नहीं बनाया जा रहा है। तो ये तो बच्चों वाली बात है कि पेपर रिपीट कर दिया गया, अस्सी क्वेश्चन रिपीट करना, अस्सी से ज़्यादा क्वेश्चन बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है मेरी तरफ से, तो मैं यही कहूँगी। लेकिन ठीक है, उसके साथ में हम मतलब स्टूडेंट्स को यही बताना चाहूँगी कि आप लोग तैयारी में लगे रहिए, suppertet की तैयारी में लगे रहिए, टेट और UPTET की भी तैयारी करिए, क्योंकि अगर रिकंडक्ट होता है तो टाइम बहुत कम मिलेगा, ठीक है। तो बाकी सारी वीडियोस के लिए आप बिल्कुल हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक ज़रूर करिएगा, जैसे कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे टाइम टू टाइम। और हम लोग काफ़ी इनिशिएटिव ले रहे हैं, जैसे कि बच्चों के काफ़ी सारे एग्जाम्स को हम लोग फॉलो करना चाहते हैं, सभी बच्चों को बेनिफिट हो, सभी बच्चों को जानकारी मिले हमारे चैनल से। बिल्कुल सटीक जानकारी देने के लिए हमारा चैनल study IAS N PCS बने रहिएगा हमारे साथ में। जैसी लेटेस्ट खबर आती है सबसे पहले हमारे चैनल के थ्रू आप तक पहुंच जाएगी। बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। आपको क्या लगता है कि आपके संग में क्या हुआ है, आप पेपर दोबारा देना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं कैंसिल हो, आपके कितना स्कोर बन रहा है, उसको ज़रूर ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो पेपर अभी तक हुए हैं उसकी जितनी भी पी वाई क्यू एस हैं और जो आने की आशंका है, मॉडल सेट पेपर है, उसके वीडियोज़ जल्दी हम लेके आएंगे।